एक्साहिस 4.3, question number 1, part number 1, यह मैंने लिखा हुआ है, under root 180 है, आपको इसको question लिखा हुआ है, express each of the following third in the simplest form, third का मतलब यह under root को हम third कहते होते हैं, math की language में, pure mathematical में, तो आपको किसी तरीके से इनको simplify करने हैं, इन numbers को, तो सबसे पहला जो step आप करेंगे, वो यह है कि 180 के आपने pairs ब simplified number से हम start करते हैं, 2, 2, 90 times, 2, 45, then 3 into 15, and then 3 into 5, and 5 into 1, तो यह जो इसके factors बने हैं, वो मैं यहां पर place करने लेगा हूँ, 2 into 2 into 3 into 3 into 3 into 5, अब आप देख लिए होंगे कि इसमें, 2 दो दोफा रिपीट हो रहे हैं, तो यह 2 स्केर बन जाएगा, यह वाला, इसी तरह 3 भी टू टा को हम 3 स्केर लिख सकते हैं, combine करके, और 5 as it is रिखा, क्योंकि यह पेर नहीं बना रहा, इसी तरह फिर अगर हम इन तीनों के scares को under root से cancel करें, तो हम कहा सकते हैं, कि 2 square whole power 1 by 2, क्योंकि under root जो हता है, simple जो under root हता है, उसकी value 1 by 2, उसकी power 1 by 2 होती है, इसी तरह फिर यह 3 स्केर है, इसको भी आप power 1 by 2 जो है, वो provide कर देंगे, और 5 जो है, इसकी तो नहीं है power, आप से as it is under root में रहने देंगे, अब 2 powers आपस में multiply होंगी, 1 by 2, 3 square, 1 by 2, and under root 5 as it is रिखा, इनकी powers आपस में आप cancel कर देंगे, और चुके यह numbers आपस में multiply हो रहे हैं, तो 2 into 3 हो जाएगा, और under root 5 again as it is आएगा, 2, 3 times 6 under root 5 हमारा answer आजेगा